दोस्तों, welcome to Yati classes concept in two minute session. आज के इस सेशन में मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही रोचक कंसेप्ट बहुत ही सरल माध्यम से दिखाऊंगा, जिससे आपके दिमाग में वो एकदम छप जाएगा कि हाँ यार एग्जैक्टली ये चीज़ होती है। आपने सुना होगा Inertial और non inertial frames के बारे में, या फिर हो सकता है कि कुछ बच्चों को तो पता ही ना हो कि जो Newton's laws of motion है वो हर जगह वैलिड नहीं है। Net force equals to mass into acceleration हर जगह वैलिड नहीं है। हैं? और कई बच्चे सोच रहे होंगे अच्छा ऐसा भी है। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा है। चलिए एक बार जैसे देखते हैं, मैं एक एग्जाम्पल के माध्यम से आपको ये चीज़ समझाता हूँ। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, एक ट्रक है, ट्रक में एक बालक खड़ा है, बालक का नाम है रामू, बालक का नाम है रामू और यहाँ पर एक है डब्बा। अब आप अगर ये ट्रक ए एक्सेलरेशन से आगे जाता है तो क्या ये डब्बा यहीं रहेगा, इसके साथ जाएगा? आपको क्या लगता है? लग तो रहा होगा आपको डब्बा साथ जाएगा। देखिए, अगर इन दोनों सरफेसेस के बीच में फ्रिक्शन है तब तो उसके जाने की संभावनाएं हैं। अगर ये फ्रिक्शन लेस सरफेस है, बिल्कुल चिकना है, तो ये डब्बा यहीं रहने वाला है, क्योंकि किसी भी चीज़ को आगे बढ़ाता है फ्रिक्शन, पता होगा, उम्मीद है। तो अगर ये फ्रिक्शन लेस सरफेस है, जो कि हम मानकर चल रहे हैं कि फ्रिक्शन लेस है, तो ये ट्रक जब ए एक्सेलरेशन से आगे जाएगा तो ये डब्बा यहीं का यहीं रहेगा और ये जो ट्रक है ये आगे निकल जाएगा। अब यहाँ पर दो चीज़ हैं, एक तो मैं खुद और एक ये रामू। तो मुझे क्या दिखाई देगा और रामू को क्या दिखाई देगा, ये सोचते हैं। मुझे दिखाई देगा कि ट्रक तो आगे जा रहा है पर ये जो डब्बा है ये यहीं का यहीं है। और रामू को क्या दिखाई देगा, थोड़ी सी कल्पना करनी होगी यहाँ पे। रामू अगर डब्बे को देख रहा है ट्रक के अंदर से तो उसे दिखाई देगा कि यार जो डब्बा है वो पीछे जा रहा है। मुझे क्या दिख रहा है कि डब्बा वहीं का वहीं है। रामू को क्या दिख रहा है कि वो जो डब्बा है वो पीछे जा रहा है ऑटोमेटिक तरीके से। तो अब अगर हम यहाँ पर देखें, इस चीज़ को जरा थोड़ा एनिमेशन से देखेंगे तो मजा आ जाएगा। देखिए जरा, ये मुझे दिख रहा है और ये रामू को दिखाई दे रहा है। देख रहे हैं, मतलब मुझे दिख रहा है कि भाई वो जो डब्बा है, ये जो डब्बा है ये यहीं का यहीं है, और रामू को दिख रहा है कि वो डब्बा पीछे जा रहा है। ध्यान से देखिए, ऐसे पीछे जाता हुआ दिखाई दे रहा है। अब ये सोचिए कि अगर वो ट्रक ए एक्सेलरेशन से आगे जा रहा था तो रामू को ऐसा ही दिखेगा कि ये जो डब्बा है ये ए एक्सेलरेशन से आगे की तरफ जा रहा है, जो पीछे की तरफ ऐसे ए एक्सेलरेशन से ही दिखेगा। अब आप अपने आप कल्पना कीजिए कि अगर रामू को ये डब्बा ए एक्सेलरेशन से पीछे की तरफ जाता हुआ दिख रहा है तो newton बाबा ने तो ये कहा कि भाई जब तक कोई नेट फोर्स नहीं है तब तक एक्सेलरेशन डेवलप नहीं हो सकता, पर यहां तो विदाउट एनी फोर्स एक्सेलरेशन हो रहा है। newton बाबा फेल हो गए, या यूं कहा जाए कि लिमिटेशन आ गई Newton's laws of motion की। जी हाँ दोस्तों, इसी फ्रेम को जिसमें वो बच्चा खड़ा है, यानी एक्सेलरेटेड फ्रेम, ट्रक एक्सेलरेशन में है ना, एक्सेलरेटेड फ्रेम को non inertial frames कहते हैं, क्योंकि वहां पर Newton's laws of motion valid नहीं होती। आप जहां से खड़े होकर देख रहे हैं, जो नॉन एक्सेलरेटेड फ्रेम है जिसमें एक्सेलरेशन नहीं है, वहां पर आप Newton's laws of motion लगा सकते थे। वहां पर आप देख रहे थे कि डब्बा तो स्थिर है, उस पर कोई फोर्स नहीं लग रहा, वो कहीं नहीं जा रहा।
तो उम्मीद है कि इस लेक्चर से आपको आज ये क्लियरिटी आई होगी कि inertial frame, non inertial frame क्या चीज़ होती है और Newton's लॉज ऑफ मोशन की क्या लिमिटेशन है, हर जगह नहीं लगाया जा सकता उसे। तो ऐसे ही छोटे-छोटे कंसेप्ट हम लेकर आते रहेंगे मित्रों। ये मुझे लगता है कि छोटे-छोटे सेशंस हमारे लिए ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं। आप इसी तरीके से यति क्लासेस के साथ बने रहिए, अपने दोस्तों को फ्रेंड सर्कल्स में इस चीज़ को प्रोपोगेट करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और हम रोज़ मिलेंगे ऐसे दो मिनट सेशन में नए-नए कंसेप्ट्स के साथ। Thank you.